पाठ नौ, मध्यम-पुरुषः युष्मद्। बातचीत के दौरान सुनने वाले के लिए मध्यम पुरुष के सर्वनामों का प्रयोग किया जाता है। आप जानते हैं, वाक्य में एक वचन कर्ता के साथ एक वचन की क्रिया, द्विवचन कर्ता के साथ द्विवचन की क्रिया एवं बहुवचन कर्ता के साथ बहुवचन की क्रिया का प्रयोग होता है। मध्यम पुरुष के कर्ता हैं एकवचनम, द्विवचनम, बहुवचनम। त्वम, तुम, युवाम, तुम दोनों, यूयम, तुम सब। मध्यम पुरुष की क्रिया पठ, पठसी, तुम पढ़ते हो। पठथः, तुम दोनों पढ़ते हो। पठत, तुम सब पढ़ते हो। वद, वदसी, तुम बोलते हो। वदथः, तुम दोनों बोलते हो। वदत, तुम सब बोलते हो। नम, नमसी, नमथः, नमत। हस, हससी, हसथः, हसत। खाद, खादसी, खादथः, खादत। धाव, धावसी, धावथः, धावत। लिख, लिखसी, लिखथः, लिखत। पत, पतसी, पतथः, पतत। खेल, खेलसी, खेलथः, खेलत। गम, गच्छ, गच्छसि, गच्छथः, गच्छत। पा, पिब, पिबसि, पिबथः, पिबत। स्था, तिष्ठ, तिष्ठसि, तिष्ठथः, तिष्ठत। दृश, पश्य, पश्यसि, पश्यथः, पश्यत। अस, असि, स्थः, स्थ। त्वं बालकः असि, त्वं पठसि। युवां बालिके स्थः, युवां क्रीडथः। त्वं शीघ्रं चलसि, युवाम् अपि गच्छथः। यूयं कुत्र गच्छत? त्वं वदसि, त्वं किमर्थं वदसि? त्वं मधुरं न वदसि। युवां क्रीडथः, युवाम् अत्र तिष्ठथः। युवां प्रातः तत्र भ्रमथः, युवाम् अत्र न आगच्छथ। यूयम् उच्चैः हसत, यूयं किमर्थम् उच्चैः हसत? यूयं किं पश्यत? यूयं पाचिकाः स्थ, यूयं पचथः। यूयम् उच्चैः न वदत। ध्यातव्यम, मध्यम पुरुष के वाक्यों में लिंग के आधार पर कर्ता या क्रिया में कोई परिवर्तन नहीं होता। यथा तुम पढ़ते हो, तुम पढ़ती हो, त्वं पठसि। तुम दोनों खाते हो, युवाम खादथः, तुम दोनों खाती हो। तुम सब गाते हो, तुम सब गाती हो, यूयम गायथ।